Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम घर पर ही बहुत ही आसान तरीके से pizza ki recipe आपके साथ शेयर करेंगे, जिसे हमने तवे पर बनाया है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले pizza का बेस बनाएँगे। इसके लिए हमने दो चम्मच दही लिया है। इसमें आधा चम्मच Baking पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच Baking सोडा। दोनों को दही में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, दही में बबल्स आने लगे हैं। थोड़ा सा इसमें हमने नमक भी डाल दिया है। pizza में हम ईस्ट का यूज नहीं करेंगे। एक कप हमने मैदा डाला है। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसल मसल कर आप आटे में दही को मिक्स कीजिए, ताकि जो हमने Baking सोडा और Baking पाउडर डाला था वो हमारे मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाए। अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका एक Dough तैयार करेंगे। इसका Dough हम सॉफ्ट ही लगाएँगे। पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालकर आप Dough तैयार करें। ये देखिए, मैंने बहुत ढीला Dough तैयार किया है। थोड़ा सा ऑयल की बूंदें डालकर Dough को चिकना कर लेते हैं और नीचे को दबाते हुए Dough को चिकना करेंगे। ये देखिए, और इसे एक घंटे के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। एक घंटा हो चुका है। इसे थोड़ा सा मसल कर चिकना कर लेते हैं। अब इसका pizza बेस बनाना शुरू करते हैं। चकले पर थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे। pizza बेस को बेलेंगे। इसे ज़्यादा पतला हम नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा इसे मोटा ही रखेंगे। ये देखिए, उस प्लेट में थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे और pizza बेस को हाथों से बढ़ाते हुए प्लेट के शेप का बना लेंगे।
फोक से पूरे पिज़्ज़ा बेस को छेद कर लेंगे, जिससे ये हमारा पिज़्ज़ा फूले नहीं और क्रिस्पी बने। अब इसकी टॉपिंग की तैयारी करेंगे। सबसे पहले इस पर पिज़्ज़ा सॉस फैलाएँगे। यहाँ हमने होममेड पिज़्ज़ा सॉस यूज़ किया है। आप चाहेंगे तो इसकी रेसिपी हम जल्दी शेयर करेंगे। चीज़ डालेंगे। अब कुछ सब्जियाँ रखेंगे। यहाँ हमने लंबी कटी हुई शिमला मिर्च यूज़ की है। प्याज रखेंगे। सब्जियाँ आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा कॉर्न डालेंगे। आप यहाँ चाहें तो पनीर और ऑलिव भी यूज़ कर सकते हैं। दो तीन टमाटर के पीस भी हम रख देते हैं, जिससे हमारा पिज़्ज़ा कलरफुल लगेगा। ऊपर से थोड़ी सी चीज़ और हम डाल देंगे। लीजिए, पिज़्ज़ा की टॉपिंग बनकर तैयार हो गई। इधर हमने तवे पर स्टैंड रख दिया था और इसे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्री हीट किया था। धीरे से पिज़्ज़ा की प्लेट को स्टैंड पर रख देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर हम इसे 25 मिनट के लिए पकने देंगे। 25 मिनट हो गए। चीज़ कितनी बढ़िया हमारी मेल्ट हो चुकी है। ठंडा कर लेंगे। उसके बाद इस पर ऑर्गेनो डालेंगे, चिली फ्लेक्स डालेंगे। पिज़्ज़ा को चाकू से कट करिए। गरम गरम ही पिज़्ज़ा आप चाकू से कट करिएगा। और लीजिए, हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार हो गया। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.